नमस्कार, आप सभी जुड़ चुके हो eBSc से। तो कल के लेक्चर में क्वेश्चन नंबर नौ तक कर लिए थे, एक्सरसाइज फर्स्ट सी के नौ क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। आज के इस वीडियो में दस से लेकर पंद्रह तक अपन प्रश्न कंप्लीट कर लेंगे। तो दसवां प्रश्न हमारे पास है, इसमें करना क्या, निम्न आंशिक अवकल समीकरण हल करनी है। तो दसवां प्रश्न है x z plus y into p minus का x plus y z into q equal to x square minus y square. तो स्मॉल पी के साथ में क्या होता है, कैपिटल पी, और स्मॉल क्यू के साथ में कैपिटल क्यू, और इक्वल टू के राइट हैंड साइड में होता है आर। तो फॉर्मूला था डी एक्स बटा पी बराबर डी वाई बटा क्यू बराबर डी जेड बटा आर। तो डी एक्स के नीचे पी का मान लिख दिया, डी वाई के नीचे क्यू का मान लिख दिया और डी जेड के नीचे आर का मान लिख दिया। अब इसके एक्स वाई और माइनस जेड गुणक लेंगे, <clears throat> एक्स वाई और माइनस जेड गुणक लेंगे, यानी गुणक लेने का मतलब है कि डी एक्स में ऊपर नीचे एक्स की गुणा, डी वाई में ऊपर नीचे वाई की गुणा और डी जेड में ऊपर नीचे माइनस जेड की गुणा। तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स डी एक्स, यहाँ पे एक्स वाई डी वाई, यहाँ पे जेड डी एक्स। अब इन सभी को जोड़ लेंगे, जोड़ लेंगे तो नीचे वाला कैंसिल होके एक आ जाएगा और ऊपर वाला बचेगा x d x plus y d y minus का जेड डी जेड बराबर जीरो। अब इसका समाकलन कर लेंगे तो इसका हो गया एक्स डी एक्स का हो जाएगा x square, y d y का वाई स्क्वायर और जेड डी जेड का जेड स्क्वायर माइनस का बराबर सी वन। उसी प्रकार से दूसरा गुणक लेंगे वाई एक्स और एक लेने पर। अब ऊपर नीचे इसमें वाई की गुणा करेंगे, इसमें ऊपर नीचे एक्स की गुणा करेंगे, ऊपर इसमें ऊपर नीचे एक की गुणा करेंगे। उसी प्रकार से अब तीनों ऊपर वालों को जोड़ेंगे और नीचे वाले को जोड़ेंगे तो नीचे वाला आएगा एक और ऊपर वाला आएगा y d x plus x d y plus d z बराबर जीरो। अब इसका कर देंगे समाकलन, डी एक्स का समाकलन होगा एक्स और वाई कांस्टेंट पड़ा है, और डी वाई का समाकलन हो जाएगा वाई एक्स कांस्टेंट है और डी जेड का हो जाएगा जेड बराबर सी टू। तो एक्स वाई एक्स वाई हो गया two x y plus z equal to c two. Two x y को सीधा एक्स वाई लिखा है, एक्स वाई प्लस जेड बराबर सी टू। तो फलतः अभिष्ट हल हो जाएगा f u v equal to zero. तो एफ सी वन सी टू बराबर जीरो, तो सी वन का मान हो जाएगा हमारे पास ये x square plus y square minus z square, c two का मान है एक्स वाई प्लस जेड बराबर जीरो। तो ये आंसर है क्वेश्चन नंबर दस का। उसी प्रकार से ग्यारह प्रश्न है हमारे पास, x square y minus z p plus y square z minus x q बराबर z square x minus y.
तो इसमें कैपिटल पी ये है x square y minus z, q है y square z minus x और आर है z square x minus y. तो डी एक्स बटा पी बराबर डी वाई बटा क्यू बराबर डी जेड बटा आर रख दिया। अब गुणक लेंगे एक बटा एक्स, एक बटा वाई और एक बटा जेड लेने पर, तो डी एक्स में ऊपर एक बटा एक्स की गुणा करेंगे, नीचे एक बटा एक्स की गुणा करेंगे। डी वाई में ऊपर एक बटा वाई की गुणा करेंगे, नीचे एक बटा वाई की गुणा करेंगे। डी जेड में ऊपर एक बटा जेड की गुणा करेंगे, नीचे एक बटा जेड की गुणा करेंगे। उसके बाद में ऊपर वालों को जोड़ लेंगे और नीचे वाले को अपॉन में लिखकर जोड़ देंगे। तो नीचे वाला तो हो जाएगा एक और ऊपर वाला आएगा डी एक्स बटा एक्स प्लस डी वाई बटा वाई प्लस डी जेड बटा जेड बराबर जीरो। अब इसका समाकलन कर लेंगे तो log x plus log y plus log z बराबर लॉग सी वन। तो log a plus log b plus log c का होता है लॉग ए बी सी बराबर लॉग सी वन हो जाएगा। तो लॉग से log cancel, x y z बराबर सी वन आ गया, सी वन का मान। उसी प्रकार से गुणक लेंगे एक बटा एक्स स्क्वायर, एक बटा वाई स्क्वायर, एक बटा जेड स्क्वायर लेने पर एक बटा एक्स स्क्वायर का एक्स वालों में पूरे में गुणा करना है, ऊपर एक बटा एक्स स्क्वायर का गुणा कराएंगे और नीचे भी एक बटा एक्स स्क्वायर का गुणा करवाएंगे। उसी प्रकार से डी वाई में एक बटा वाई स्क्वायर का गुणा करवाएंगे ऊपर और नीचे। डी जेड एक बटा जेड स्क्वायर का डी जेड में गुणा कराएंगे और नीचे भी गुणा कराएंगे एक बटा जेड स्क्वायर का। तो ये नीचे वाला तो हो जाएगा एक जोड़ने पर और ऊपर वाले तीनों को जोड़ेंगे तो आएगा डी एक्स बटा x square plus d y बटा y square plus d z बटा जेड स्क्वायर बराबर जीरो। अब इसका समाकलन करेंगे तो इसका हो जाएगा एक बटा एक्स, एक बट प्लस एक बटा वाई प्लस एक बटा जेड बराबर सी टू। अतः फलतः अभिष्ट हल होगा f bracket x y z comma एक बटा एक्स प्लस एक बटा वाई प्लस एक बटा जेड बराबर जीरो। जो स्टूडेंट नए जुड़े हैं वो कृपया करके इससे पिछला वाला वीडियो देखिए, उसमें इस एक्सरसाइज को करने के लिए जो विधि बताई हुई है वो शुरुआत में विधि बताई हुई है, उस विधि को देखते हुए अगर ये वीडियो देखेगा बाद में तो और आसानी से समझ में आएगा। बारह परसेंट है x z square minus two y z minus y square into p plus x y plus z x into q बराबर x y minus z x. D x बटा पी ये पूरा हो गया और क्यू ये पूरा हो गया और आर ये पूरा हो गया। तो डी एक्स बटा पी बराबर डी वाई बटा क्यू बराबर डी जेड बटा आर. एक्स गुणक एक्स वाई जेड लेने से इसमें ऊपर नीचे एक्स की गुणा कराएंगे, इसमें ऊपर नीचे वाई की गुणा कराएंगे, इसमें ऊपर नीचे जेड की गुणा कराएंगे। उसके बाद में ऊपर वालों को जोड़ देंगे, बट्टा में नीचे वालों को जोड़ देंगे। नीचे वाले को जोड़ेंगे तो एक आएगा और ऊपर वाले को जोड़ेंगे तो x d x plus y d y plus z d z बराबर जीरो आएगा। अब इसका समाकलन करेंगे तो x square plus y square plus z square बराबर सेवन आएगा। अब देखिए, अब दूसरे और तीसरे पार्ट को बराबर करेंगे।
दूसरा और तीसरा पार्ट बराबर कर देंगे तो हमारे पास इन दोनों में से कॉमन आ रहा है एक्स और इन दोनों में से कॉमन आ रहा है एक्स, कट जाएगा एक्स एक्स, नीचे बचेगा वाई प्लस जेड, इस तरफ बचेगा वाई माइनस जेड। तो इस वाई माइनस जेड को डी वाई में गुणा कराएंगे और वाई प्लस जेड को डी जेड में गुणा कराएंगे, तो y minus z d y बराबर d z y plus z. अब, अब समाकलन कर देंगे दोनों तरफ, तो इस तरफ डी वाई है तो वाई का होगा वाई स्क्वायर माइनस जेड और डी वाई का हो जाएगा वाई। इस तरफ डी जेड है तो वाई कांस्टेंट हो गया, डी जेड का हो गया जेड और जेड का हो गया जेड स्क्वायर। अब इस जेड स्क्वायर का लेफ्ट हैंड साइड में ले जाएंगे, y square minus z square minus two y z बराबर सी टू, ये आ गया सी टू का मान। अब इस होता है एफ सी वन सी टू बराबर जीरो, एफ सी वन का मान है x square plus y square plus z square comma c two का मान है y square minus z square minus two y z equal to zero. ये आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का। Next question number thirteen, x square minus y z into p plus y square minus z x into q equal to z square minus x y. तो पी का मान हो गया, कैपिटल पी का मान हो गया, जहाँ पे स्मॉल पी है उसके आगे जो भी लिखा है वो कैपिटल पी हो गया, स्मॉल क्यू है उसके आगे जो भी लिखा है वो कैपिटल क्यू हो गया, और इक्वल टू के राइट हैंड साइड में आर हो गया कैपिटल। तो डी एक्स बटा पी कैपिटल बराबर डी वाई बटा कैपिटल क्यू बराबर डी जेड बटा कैपिटल आर लिख दिया। अब डी एक्स में से डी वाई को घटा देंगे और D Y minus D Z को घटाएंगे और दोनों को कर देंगे बराबर। देखिए डी एक्स और डी वाई को पहले ऊपर से ऊपर घटाएंगे तो d x minus d y और नीचे वाले को घटाएंगे तो x square minus y z minus का वाई स्क्वायर प्लस का जेड एक्स बराबर कर देंगे d y minus d z. तो d y minus d z और y square minus z x minus z square plus का एक्स वाई। तो d x minus d y बटा में आ गया x plus y x minus y plus z x minus y बराबर d y minus d z बटा y plus z y minus z plus x y minus z. अब इन दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है, एक्स माइनस वाई कॉमन आ रहा है और अंदर बच रहा है x plus y plus z, तो x minus y bracket x plus y plus z. उसी प्रकार से इन दोनों में से वाई माइनस जेड कॉमन ले लिया तो x plus y plus z अंदर कॉमन बच गया। तो दोनों तरफ x plus y plus z cancel हो गया और नीचे बचा x minus z y minus z. अब वाई माइनस जेड को देखिए इस तरफ गुणा कराएंगे और एक्स माइनस वाई को उस तरफ गुणा करवाएंगे, तो log x minus y plus log x minus y बराबर log y minus z plus log y minus z बराबर log सी वन। अब इसका सीधा समाकलन कर दिया लॉग में लेकर आ गए। तो यहाँ देखिए log a plus log b log a into b, तो x माइनस वाई का होल स्क्वायर हो गया और इस तरफ हो गया log y minus z plus log y minus z, तो y माइनस जेड का whole square plus log c यानी सी वन। तो यहाँ हो गया y माइनस जेड का whole square plus c one है, तो y माइनस जेड स्क्वायर को अपॉन में लेके आ गए इसके और बराबर कर दिया सी वन। दोनों स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो गए, x माइनस वाई बराबर x माइनस वाई बटा वाई माइनस जेड बराबर आ गया सी वन, सी वन का मान ये आ गया। अब दूसरे वाले में क्या करना है, पहली बार में किया था d x minus d y बराबर d y minus d z, दूसरे वाले में करना है d z minus d x बराबर d y minus d z. देखिए फिर से देखिए d z minus d x बराबर d y minus d z, वो करेंगे। अब देखिए तो d z minus d x बटा z square minus x y minus x square plus y z बराबर d y minus d z बटा y square minus z x minus z square plus x y. वापस उसी प्रकार से सॉल्व करेंगे तो दोनों तरफ z plus x upon z minus x और plus y z minus x, y minus z x plus y plus z common आ रहा है। सेम उसी प्रकार से z माइनस एक्स कॉमन आ रहा है और अंदर बच रहा है x plus y plus z, तो x plus y plus z दोनों तरफ कट जाएगा और इस तरफ बचेगा d z minus d x बटा z minus x d y minus d z बटा वाई माइनस जेड, दोनों तरफ कर देंगे समाकलन तो आ जाएगा log z minus x plus log z minus x बराबर log y minus z plus log y minus z plus log c two. तो ये हो जाएगा z माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा y माइनस जेड का होल स्क्वायर, दोनों अपॉन में आ जाएंगे, y माइनस जेड स्क्वायर इसके अपॉन में आएगा, तो z माइनस एक्स का होल स्क्वायर बटा y माइनस जेड का होल स्क्वायर बराबर c two, z minus x बटा y माइनस जेड बराबर सी टू। तो f c one c two बराबर जीरो, तो f c one x minus y upon y minus z comma z minus x upon y minus z बराबर जीरो। तो ये आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर फोर्टीन दिया हुआ है, x two x three z p one plus x three x one z p two plus x one x two z p three बराबर x one x two x three. तो इस प्रकार से दिया हुआ है। तो इस बार क्या होगा, पी वन के अलावा जो भी है वो कैपिटल पी वन हो जाएगा। तो पी वन के अलावा क्या है, एक्स टू एक्स थ्री और जेड है, ये हो गया पी वन। और स्मॉल पी टू के अलावा जो भी है वो कैपिटल पी टू हो जाएगा, x three x one z हो जाएगा कैपिटल पी टू, और स्मॉल पी थ्री के अलावा जो भी है वो कैपिटल पी थ्री हो जाएगा, x one x two z, और आर हो गया x one x two x three.
इस बार चार टर्म बनेंगे, डी एक्स वन बटा कैपिटल पी वन बराबर डी एक्स टू बटा कैपिटल पी टू बराबर डी एक्स थ्री बटा कैपिटल पी थ्री बराबर डी जेड बटा आर. तो डी एक्स वन बटा x two x three z बराबर डी एक्स टू बटा x three x one z बराबर डी एक्स थ्री बटा x one x two z बराबर डी जेड बटा x one x two x three. अब डी एक्स वन और डी एक्स टू को बराबर लेंगे और दूसरी बारी में लेंगे डी एक्स वन और डी एक्स थ्री को और तीसरी बारी में लेंगे डी एक्स वन और डी जेड को, तो हमारे पास C one C two C three आ जाएगा। देखिए पहली बार डी एक्स वन बटा x two x three x z बराबर डी एक्स टू बटा x three x one z, तो एक्स थ्री और जेड कैंसिल हो गया, अपॉन में क्या बच गया एक्स टू और x one, x one D x one में गुणा हो गया, x two D x two में गुणा हो गया, x one D x one बराबर x two D x two, दोनों तरफ किया समाकलन तो एक्स वन का स्क्वायर माइनस एक्स टू का स्क्वायर आ गया सी वन, तो ये सी वन का मान आ गया। उसी प्रकार से डी एक्स वन और डी एक्स थ्री को बराबर किया तो एक्स थ्री और एक्स वन बच गया नीचे, एक्स वन इसमें डी एक्स वन में गुणा हो गया, x three D x three में गुणा हो गया, दोनों तरफ समाकलन कर दिया, एक्स वन का स्क्वायर माइनस एक्स थ्री का स्क्वायर बराबर सी टू। अब डी एक्स वन और डी जेड को कॉमन ले, डी जेड को बराबर कर दिया इस बार, तो एक्स टू और एक्स थ्री कट गया और नीचे बच गया जेड और इस तरफ बच गया x one, x one D x one में गुणा हो गया और जेड हो गया डी जेड में, तो x one D x one बराबर जेड डी जेड, दोनों तरफ समाकलन कर दिया तो एक्स वन का स्क्वायर माइनस जेड का स्क्वायर बराबर आ गया सी थ्री। तो फलतः अभिष्ट हल क्या होगा, F C one C two C three बराबर जीरो, तो इसमें सी वन है एफ एक्स वन का स्क्वायर माइनस एक्स टू का स्क्वायर कॉमा एक्स वन का स्क्वायर माइनस एक्स थ्री का स्क्वायर कॉमा एक्स वन का स्क्वायर माइनस जेड का स्क्वायर बराबर जीरो। ये हो गया C one C two C three, ये इसका आंसर है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। अब इस एक्सरसाइज का लास्ट प्रश्न है पंद्रहवा प्रश्न। पंद्रहवें प्रश्न में दिया हुआ है x del u upon del x plus y del u upon del y plus z del u upon del z बराबर एक्स वाई जेड। अब यहाँ पे डेल एक्स लिखा हुआ है, उसे अपने को मानना है डी एक्स और डेल यू को मानना है डी यू. तो सबसे पहले इन तीनों में से ऊपर आ जाएगा डेल you common, तो यहाँ बचेगा एक्स अपॉन डेल एक्स, यहाँ बचेगा वाई अपॉन डेल वाई, यहाँ बचेगा जेड अपॉन डेल जेड बराबर एक्स वाई जेड, और ऊपर आ गया डेल यू. तो इस डेल यू को एक्स वाई जेड के अपॉन में भेज देंगे तो x y z upon del u हो गया, और यहाँ हो गया x upon del x, y upon del y, z upon del y, del z upon del z. अब इस डेल यू को ऊपर लेके आएंगे और एक्स वाई जेड को नीचे लेके आएंगे, तो क्या होगी, समीकरण वापस उल्टी हो जाएगी। तो डेल यू को अपन अब इस बार डेल की जगह सभी जगह डी यू इस्तेमाल करना है, डी इस्तेमाल करना है। तो यहाँ हो जाएगा d u upon x y z, ये ये देखिए यहाँ पे d u upon x y z, और यहाँ हो जाएगा डी जेड अपॉन जेड, यहाँ हो जाएगा डी वाई अपॉन वाई, यहाँ हो जाएगा डी एक्स अपॉन एक्स, और तीनों को कर देना बराबर। फिर डी एक्स और डी वाई को बराबर लेना है तो हमारे पास सी वन आएगा, और डी वाई और डी जेड को बराबर करेंगे तो आएगा सी टू, और लास्ट में तीनों को बराबर करना है तो हमारे पास सी थ्री आएगा। डी एक्स और डी वाई को बराबर किया तो दोनों तरफ समाकलन करना सीधा लॉग एक्स बराबर log y plus log c one, तो एक्स अपॉन वाई बराबर आ गया सी वन, ये हो गया सी वन का मान। और डी वाई और डी जेड को बराबर किया तो सीधा सा समाकलन किया तो यहाँ आ गया लॉग वाई बराबर log z plus log c two, तो वाई अपॉन एक्स बराबर सी टू आ गया। अब सी थ्री का मान ज्ञात करेंगे तो तीनों को लिख देंगे बराबर डी एक्स बटा एक्स <clears throat> यानी d x d y d z और डी यू तीनों को लिख दिया बराबर, तीनों को बराबर लिख दिया। डी एक्स पे देखिए नीचे अपने को इस तरफ है एक्स वाई जेड, और यहाँ पे सिर्फ जेड है, यहाँ पे सिर्फ वाई है और यहाँ पे सिर्फ एक्स है। तो इन तीनों में भी एक्स वाई जेड पूरा बनाना है। तो एक्स में क्या गुणा करें वाई जेड की, ताकि एक्स वाई जेड बने, तो ऊपर नीचे वाई जेड की गुणा करवा देंगे, वाई जेड डी एक्स बटा एक्स वाई जेड, और यहाँ पे एक्स जेड की गुणा कराएंगे तो एक्स वाई जेड बनेगा, तो ऊपर भी हो जाएगा एक्स जेड और डी वाई बटा एक्स वाई जेड, और यहाँ पे एक्स वाई की गुणा करवाएंगे तो होगा एक्स वाई जेड, तो ऊपर नीचे एक्स वाई की गुणा करवा दी, एक्स वाई डी जेड बटा एक्स वाई जेड बराबर में चल रहा है अपने डी यू बटा एक्स वाई जेड, ये हो गया। अब डी एक्स डी वाई और डी जेड इन तीनों को एक साथ जोड़ के बराबर कर देना डी यू बटा एक्स वाई जेड के, तो ऊपर वाला जुड़ के हो जाएगा y z d x plus x z d y plus x y d z बट्टा में हो जाएगा थ्री एक्स वाई जेड बराबर डी यू बटा एक्स वाई जेड। तो एक्स वाई जेड से एक्स वाई जेड कैंसिल, ये थ्री डी यू में गुणा हो गया, और ये हो गया differentiation of x y z, differentiation of x y z हो गया, यानी एक्स वाई जेड का अगर अवकलन करेंगे तो y z d x plus x z d y plus x y d z आएगा। तो डिफ्रेंशिएशन क्यों लिखा है, क्योंकि एक डिफ्रेंशिएशन से एक समाकलन कट हो जाता है, इसलिए आसान करने के लिए ये लिखा है। तो यहाँ पे लिख दिया differentiation of x y z बराबर three u three d u, दोनों तरफ कर दिया समाकलन, एक डिफ्रेंशिएशन से एक समाकलन कट गया, एक्स वाई जेड बराबर थ्री का थ्री एज इट इज पर डी यू का यू प्लस सी थ्री, तो सी थ्री का मान आ गया x y z minus three u, x y z minus three u बराबर सी थ्री। तो अभिष्ट हल कितना होगा इसका, अभिष्ट हल होगा F c one c two c three, c one का मान एक्स बटा वाई, सी टू का मान कोमा वाई बटा जेड कोमा सी थ्री का मान x y z minus three u बराबर जीरो। तो ये इसका आंसर है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। तो इस प्रकार से आज की ये समीकरण समाप्त होती है और उसी के साथ ही वीडियो भी यहीं पे समाप्त होता है। अगली लेक्चर में अपन एक्सरसाइज फर्स्ट डी फर्स्ट डी के पूरे करने का प्रयास करेंगे क्योंकि इसमें चार प्रश्न दिए हुए हैं। फर्स्ट डी में रेखिक आंशिक अवकल समीकरण का ज्यामितीय अर्थ बताना है इसमें। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।